नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Pandey आपके अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जो छात्र पत्रकारिता में प्रवेश लेना चाहते हैं या पत्रकारिता का कोर्स करना चाहते हैं तो हमारा चैनल उन्हीं के लिए है, समर्पित है। उनसे जुड़ी हुई सभी प्रकार की वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिलती है। आ, आज हम बात करेंगे कि अगर आप पत्रकारिता कोर्स में एडमिशन ले लिए हैं तो आपको कौन सी चीज़ें करनी चाहिए जो बेहद ज़रूरी होती है, जिससे आपको सफलता मिलेगी, और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें आपको नहीं करनी है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम बात करेंगे कि अगर आपने पत्रकारिता कोर्स में एडमिशन ले लिया है तो सबसे पहले आपको अपने कॉन्टैक्ट्स जो हैं वो मजबूत करने होंगे, जो आपके संपर्क हैं। सबसे पहले तो आप अपने सीनियर्स के संपर्क में रहिए, जो आपसे एक साल सीनियर हों कॉलेज में, उनसे संपर्क बनाए रखिए। इससे दो फायदे होंगे। इससे आपको, आपको आपके सब्जेक्ट्स रिलेटेड जो है आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, वो आपको नोट्स वगैरह प्रोवाइड करा देंगे। इसके साथ ही आप जो है अगर उनके संपर्क में रहेंगे तो कहीं ना कहीं वो आपसे एक साल ज़्यादा अनुभव है, तो उससे आपको ये फ़ायदा होगा कि अगर वो कहीं पे प्लेसमेंट होता है तो अगर आप उनके संपर्क में रहेंगे तो आगे आप जब कोर्स को पास आउट कर लेंगे तो वो आपको कहीं ना कहीं, अगर आपके पैचअप अच्छे हैं तो आपको कहीं ना कहीं इंटर्नशिप या ट्रेनिंग दिलवा सकते हैं। दूसरी चीज़, अगर आप जो है इंटर्नशिप करने के बारे में सोच रहे हैं तो सबसे पहले आपने एडमिशन ले लिया तो आप वहीं पे इंटर्नशिप के बारे में सोचना भूल जाइए, क्योंकि पहले सेमेस्टर या दूसरे सेमेस्टर के बाद ही आप इंटर्नशिप करिए। इससे आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा, आपका, आपके ऊपर जो बोझ है वो भी कम हो जाएगा। जैसे कि अगर आप पेपर परीक्षाएं पास कर लेंगे तो आप आराम से समर इंटर्नशिप कर सकते हैं। उसमें आपको एक महीने से लेकर तीन महीने तक की इंटर्नशिप होती है। आप समय के अनुसार, जैसा आपके पास समय है उस अनुसार इंटर्नशिप करिएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके अलावा आपको बता दें कि आप इंटर्नशिप किस पद के लिए कर सकते हैं, तो ये सबसे बड़ी चीज़ है। ये आपको हमेशा ध्यान में रख के जाना है कि मुझे, मैं मीडिया में एंट्री ले रहा हूँ तो मुझे कौन सा काम करना है, मैं किस चीज़ के लिए एंट्री ले रहा हूँ। अक्सर कई बार छात्रों को सिर्फ दो ही चीज़ें पता होती हैं, एक न्यूज़ रिपोर्टर और एक एंकर। वो एंकर को देखकर जर्नलिज्म फील्ड में एंट्री लेते हैं या न्यूज़ रिपोर्टर को। अगर आपको एंकरिंग करनी है तो आप शुरू से ही मन बना के रखें कि हमें एंकरिंग ही करनी है, हम कोई और काम नहीं करेंगे। तो आपको इंटर्नशिप भी एंकरिंग के रूप में करना चाहिए। इसके अलावा अगर आपको न्यूज़ रिपोर्टर बनना है तो आप उसे भी ध्यान में रखें। इनके अलावा भी कई सारे जो है वर्क होते हैं न्यूज़ चैनल्स में, आप जो है उससे भी काम कर सकते हैं। जैसे कि वहाँ पे इनपुट डिपार्टमेंट होता है, पीसीआर होता है, इंजेस्ट होता है, ग्राफिक्स होते हैं, वीडियो एडिटिंग होते हैं और आपका आउटपुट हमने बता ही दिया, तो वहाँ पे तमाम तरीके के तमाम जो है फील्ड होते हैं, तमाम डिपार्टमेंट होते हैं, आप उन पे उनमें भी काम कर सकते हैं अगर आप इच्छुक हैं। लेकिन अगर आपको पहले से पता होगा कि हमको क्या करना है तो ये आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। अगर आपको इनपुट डिपार्टमेंट में काम करना है, आपको रिपोर्टरों के टच में रहना है, उनसे खबर निकलवानी है, तो आप इनपुट डिपार्टमेंट में आप जो है इंटर्नशिप कर सकते हैं, ट्रेनिंग कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको वीडियो एडिटिंग अच्छी लगती है, आपकी वीडियो एडिटिंग में पकड़ है, तो आप वीडियो एडिटिंग में भी इंटर्नशिप कर सकते हैं। इसके अलावा बात करें अगर आपके को ग्राफिक्स डिजाइनर बनना है या ग्राफिक्स में आपकी रुचि है तो आप ग्राफिक्स डिजाइनर का जो है ट्रेनिंग कर सकते हैं और वहाँ पे आप कहीं से भी छोटा मोटा सर्टिफिकेट कोर्स करके आप जो है ग्राफिक्स डिजाइनर की इंटर्नशिप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको टिकट डेस्क में काम करना है तो आप टिकट में भी ट्रेनिंग कर सकते हैं, इंटर्नशिप कर सकते हैं। और न्यूज़ प्रोड्यूसर बनना है, आउटपुट डिपार्टमेंट काम करना है, न्यूज़ पैकेज लिखना है, न्यूज़ लिखनी है, तो आप उसमें भी काम कर सकते हैं। लेकिन कुल मिलाकर मेरा ये इतना बताने का मोटिव ये है कि आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या करना है। आप कंफ्यूज रहेंगे, आप इंटर्नशिप के लिए जाएंगे, वहाँ पे जो भी पोस्ट वहाँ पे खाली रहेगी, वहाँ के जो आउटपुट जो हेड रहते हैं या जिस भी डिपार्टमेंट के हेड रहेंगे जिनसे आप मिलेंगे, तो वो अपने इच्छा के अनुसार आपको बताएंगे कि आप अभी इस फील्ड में हमारे पास पोस्ट खाली है, आप वहाँ पे इंटर्नशिप कर लीजिए। लेकिन आपने कुछ और सोच के रखा है तो आप उनको बताइए कि हमें ये ये करना है, तो इससे आपको बेहतर रहेगा। अगर आपने कुछ नहीं सोचा है तो आप बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे। अगर आप उनके बताए हुए फील्ड में आपने इंटर्नशिप कर ली तो आपका एक से तीन महीने खराब हो जाएगा और आपको उसमें रुचि नहीं लगेगी, तो आपके लिए दिक्कत हो जाएगी। फिर आपको आप जो है डिपार्टमेंट बदलेंगे तो भी आपको समस्या होगी। इसके अलावा वहाँ पर वैल्यू सबको दें, सबको सम्मान दें, लेकिन काम भर का। अधिक आपको किसी से कोई वार्तालाप नहीं करनी है, आपको अपने सिर्फ काम से काम रखना है और अपने काम को अच्छी तरीके से तय समय में करना है और जो है उनसे काम को सीखना है। कुल मिलाकर आपका मोटिव ये रहेगा। इसके अलावा अधिक पर किसी पर विश्वास ना करें, कोई भी है आप अधिक विश्वास ना करें। खुद का ज्ञान और खुद का कार्य अनुभव ही आपको आगे लेकर जाएगा, ये चीज़ आप नोट कर लें। इसके अलावा तीन चीज़ें हैं जो बहुत ही ज़रूरी है, उसके बारे में भी आप जान लीजिए, जो इंटर्नशिप करने से पहले आपको बहुत ही आवश्यक होंगी। सबसे पहले आपको टाइपिंग का ज्ञान जरूरी हो। अगर आप इंटर्नशिप करने जाते हैं, चाहे वो न्यूज़पेपर में हो, चाहे मैगजीन में हो, चाहे न्यूज़ पोर्टल में हो, चाहे वो यूट्यूब न्यूज़ चैनल हो या नेशनल न्यूज़ चैनल हो, सैटेलाइट, आपको टाइपिंग आनी मस्ट है। अगर आप मंगल पे हिंदी टाइपिंग जानते हैं तो आपके लिए बहुत ही बेहतर है। अगर नहीं जानते हैं तो आप टाइपिंग सीख लीजिएगा, तभी जाइएगा। आपकी वहाँ पे एंट्री की संभावना काफ़ी बढ़ जाएगी। इसके अलावा आपको शुद्ध हिंदी का ज्ञान होना चाहिए। अगर आपके पास शुद्ध हिंदी मात्रा और पाई का ज्ञान नहीं है तो आपके लिए बहुत सारी दिक्कत होने वाली है। खासकर अगर आप टिकट डेस्क पे वर्क करेंगे तो आपको एक बिंदी के लिए भी काफ़ी दिक्कत हो सकती है कि आपने वो बिंदी मात्रा क्यों नहीं लगाया, और बहुत अधिक दिक्कत होगी। उस, उसी की तरह अगर आप जो है न्यूज प्रोड्यूसर हैं तो भी अगर उसमें ऊपर जाता है हेडलाइंस में तो वहाँ पर भी आपको जो है हिंदी सही लिखनी है, नहीं तो आपको काफ़ी डांट पड़ेगी। तो इससे बेहतर है आप अपनी हिंदी ज्ञान को अभी से सुधारें, न्यूज़पेपर पढ़ें और जनरल हिंदी की जो, जो मानक बुक है आप उसे भी पढ़ सकते हैं। इसके अलावा जो मैं एक चीज़ बता चुका हूँ उसे फिर मैं दोहराऊंगा कि आप अपने कार्य क्षेत्र को पहचान करके ही एंट्री लें, इससे आपको बहुत ही बेहतर होगा और आप जो है सफल हो जाएंगे। कार्य क्षेत्र में आपको क्या करना है ये चीज़ आपको पहले से पता होना चाहिए और उसी का इंटर्नशिप करें। तो दोस्तों अगर फिर भी अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछिए, आपको उसका उत्तर मिलेगा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और वीडियो को लाइक करिए। धन्यवाद।